हेलो स्टुडेंट्स, क्लास 12 और क्लास 10 पे बच्चों के लिए बहुत बड़ी ख़बर आ रही है जी हाँ बहुत बड़ी ख़बर है, अभी अभी जो सर्कुलर अपलोड हुआ है CBSC की तरफ से, जो क्लास 10 और 12 के बच्चों के लिए मैं आपको सर्कुलर बढ़के सुनाता हूं क्या कहना चाह रहा है यह सर्कुलर CBSE के dispute committee के बारे में है CBSE ने dispute committee बनाने के बारे में फैसला दे दिया है और CBSE ने complete information कहा है कि कल यानि 6 तारीक को शाम तक हम पूरा website पे upload कर दिया जाएगा कि dispute committee के बारे में क्या है कैसे करना है मैं आपको सर्कुलर बढ़ा रहा हूं क्या है CBSE has declared the result of class 10th and 12th with the help of all the students the credit goes to the teachers who are involved in the preparation of result of both 10th and 12th as it stands in form that dispute regarding computation of result will be referred to a committee by the CBSE in this regard it is communicated that CBSE is preparing the policy for submitting representations to CBSE this policy will be uploaded on the board website by the evening of 6th August कल की बात हो रही है representation में will only be accepted if made per policy मैं आपको बहुत दिनों से कह रहा था CBSE की policy आने वाली है dispute committee को लेके और आज ये committee की dispute committee के बारे में से CBSE ने बिलकुल बात की है कल शाम तक 6 तारिक की शाम तक आप सभी को बता दिया जाएगा कि dispute committee के बारे में क्या है कैसे representation देनी है कैसे आपके marks बढ़ेंगे क्या criteria रहेगा आपको कहा जाना पड़ेगा जितनी भी formalities है कल शाम तक आप सभी के बास dispute committee के बारे में फैसला आ जाएगा ये सभी उन बच्चों के लिए अच्छे जो बच्चे क्लास 10 और 12 में है खासकर क्लास 12 में बच्चे हैं जो बहुत परिशान है जो नहोंने बहुत अच्छा score किया result उनका कम आया है उन बच्चों के लिए बहुत बड़ी ख़बर cbsc की dispute committee जिसके बारे में हमेशा बात कर रहा था और बहुत सरे लोग मुझे कह रहे थे कि नहीं गर्द information है जूट बोला गया है ऐसा है वैसा है बेटा मैंने हमेशा इंफॉर्म आप लोगों को बिल्कुल accurate और authentic news दिया है और आज देखिए cbsc के circular है dispute committee के बारे में नीचेक और लाइन लिखी हुए the school who are making contact to cbs in any form are requested to make the representation once the policy is uploaded on the website by complying the direction given there any representation sent before this notification will have to submit it again as the policy notified with the given time to time बहुत सरे school results भेज रहे हैं cbsc को हमारे बैचे के number कम हो गया ऐसा हो गया यह हो गया यह हो गया बेटा dispute committee बन रही है कल शाम को छे बजे तक आप लोगों को पस information आ जाएगी जैसे को information आती है मैं आप सभी के बस फिर से आऊँगा और आपको inform करूँगा और जैसा हम लोगों ने कहा था dispute committee बनेगी आप सभी को benefit होगा और बिल्कुल cbsc ने वैसा ही किया है आप जल से जल इस news को आगे अपने इस फ्रेंड को शेर करें सब्सक्राइब करें और इनको बताएं कि dispute committee बन गई है आप सभी को अब time आ गया है जब आपके नंबर बढ़ने वाले हैं अगर आप बिल्कुल satisfied cbsc मानता है कि हाँ आपके नंबर गलत लगे है और मुझे उम्मीद है कि आप सभी के साथ इंसाफ होगा, we want justice. Thank you. Jai Hind.